Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम आए हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, काली मिर्च चिकन। ये रेसिपी बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे बनाने के लिए यहाँ हमने एक बोल में आधा किलो चिकन अच्छे से धोकर ले लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच हम नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक नींबू का रस हम अच्छे से निचोड़ लेंगे और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे 30 मिनट के लिए ढक के साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए, ताकि जो मसाला, जो काली मिर्च, नमक और नींबू का रस है वो अच्छे से अंदर तक मिक्स हो जाए चिकन में। तो यहाँ हमने मिक्स कर लिया है, अब हम इसे रख देंगे। तो आधा घंटा हो गया है, मैरिनेट हो चुका है। यहाँ हम पैन में दो से तीन टेबलस्पून तेल ले लेंगे और एक एक चिकन की पीसेस हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस के फ्लेम को लो पे ही रखिएगा ताकि चिकन अच्छे से फ्राई हो जाए। लो फ्लेम पे ही चिकन को फ्राई करना है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से फिफ्टी परसेंट चिकन फ्राई हो जाए हमारी। पैन में दो से तीन टेबलस्पून तेल ले लिया है और यहाँ मीडियम साइज़ तीन प्याज हमने स्लाइसेस में कट करके लिया है। इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है। इसमें हम अब डालेंगे छः से सात काजू, तीन हरी मिर्च और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डालेंगे हम इसमें और वन फोर्थ चॉप्ड हम इसमें अदरक डालेंगे और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक ये हल्की गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। एकदम गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का होना चाहिए। चलाते रहिए अच्छे से जब तक ये देखिए कुछ इस तरीके से हल्की गोल्डन ब्राउन जब हो जाए तो इसे ठंडा करके पीस लेना है। यहाँ पे हमारा पेस्ट बनके तैयार है। अब उसी पैन में हम एक चम्मच तेल डालेंगे और तीन छोटी इलायची, तीन लौंग और एक दालचीनी की लकड़ी तोड़ के हम डाल के इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे धीमी आंच पे। जब ये हल्की सी फ्राई हो जाए तो जो पेस्ट हमने तैयार किया है अभी वो हम इसमें मिला लेंगे।
paste डालने के बाद इसे अच्छे से हमें फ्राई करना है ताकि थोड़ा बहुत कलर इसका भी चेंज हो जाए। वैसे तो हमने अच्छे से फ्राई किया है, लेकिन फिर भी। और इसमें हम आधा चम्मच डालेंगे Garam Masala Powder. इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे पाँच से छः मिनट के लिए। तो यहाँ हमने अच्छे से चला लिया है। अब हम इसमें जो chicken फ्राई किया था वो हम इसमें डाल देंगे। chicken डालते टाइम गैस की फ्लेम को लो पे ही रखिए ताकि जो हम, हमने paste इसमें डाला है वो जले ना, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब अच्छे से मिक्स कर लें तो एक छोटी कटोरी दही की हम इसमें ऐड कर देंगे। दही से इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं कलर। यहाँ हमने एक चम्मच Kasuri Methi ली है, आप चाहें तो आप रोस्ट करके भी डाल सकते हैं। और हमने गार्निशिंग के लिए थोड़ी सी स्प्रिंग Onion कट करके डाल दी है। इसे अच्छे से मिला लेना है। फिर आपको जिस हिसाब से पानी चाहिए उस हिसाब से आप उतना पानी ऐड करके करीब 10 से 15 मिनट इसे पकने दें अच्छे से, ताकि हमारा chicken भी पक जाए और हमारी जो ग्रेवी है, जो पानी है, वो भी अच्छे से बॉईल हो जाए। इसमें हमने एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और ऐड किया है। अब इसे अच्छे से हम बॉईल होने देते हैं 10 से 15 मिनट करीब। तो 10 से 15 मिनट हो गए हैं, यहाँ हमारा chicken बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कैसा लग रहा है। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी थी और ये बहुत ही अच्छी बनती है। आप इसे रोटी के साथ, पाव के साथ या चावल सालन भी खाइए, बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। इसमें जो काली मिर्च का और जो नींबू का टेस्ट आता है और उसमें दही भी ऐड हो जाती है, वो बहुत ज़्यादा ही अच्छी लगती है। तो कभी कोई गेस्ट आए तो भी आप ये रेसिपी बना सकते हैं, उनको बहुत अच्छी लगेगी। ये देखिए, अब हम गार्निश के लिए ऊपर से थोड़ा सा और स्प्रिंग Onion और आ, हरी धनिया डाल देंगे। आप चाहें तो आप स्प्रिंग Onion को स्किप भी कर सकते हैं, यानी कि आप नहीं डालिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।